हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से कल आप सभी ने देखा होगा एक बहुत ही बड़ी अपडेट आई थी कि जो बोर्ड के अध्यक्ष है बी एल जाटावत जी, उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया है और उनका जो इस्तीफा है वो सरकार ने तत्काल प्रभाव से उसको एक्सेप्ट भी कर लिया है। और अभी फिलहाल जो है हमारे बोर्ड में जो अध्यक्ष का पद है, और कुछ दिन पहले आपने एक खबर और सुनी होगी कि जो सेक्रेटरी साहब है बी एल जांगिड़, उनका भी तबादला कर दिया गया है। यानी कि अभी फिलहाल सेक्रेटरी और अध्यक्ष दोनों के पद जो है हमारे बोर्ड के वो रिक्त पड़ रिक्त है फिलहाल। और इसका असर आगामी भर्तियों पर क्या होने वाला है, पटवार, जेईएन, LIBRARIAN, ग्राम सेवक, वनपाल और वन रक्षक, इनके जो आगामी प्रक्रिया है आप सभी को पता होगा। ये सभी जो भर्तियां हमने यहाँ पे लिखी है इनका बहुत ही काम जो है अभी बाकी है, तो इसका क्या असर होगा इसके रिगार्डिंग जो है आज के इस वीडियो में हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। उसके पहले वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और फिर ऑल बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा ताकि राजस्थान से जुड़ी हुई जितनी भी Government Jobs से रिलेटेड अपडेट होती है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके, हमारे वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंच सके। तो इसीलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जी राजस्थान का एक ट्वीट आया था कल, आपने पढ़ा होगा। जैसे ही बी एल जाटावत जी का जो इस्तीफा स्वीकार किया गया, आप सभी ने जो है वो इसके बारे में सुना होगा कि राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड यानी कि आरएसएसबी या फिर RSMSSB के जो अध्यक्ष है डॉक्टर बी एल जाटावत जी ने अपना पद से इस्तीफा दे दिया है और उनका इस्तीफा जो है वो राज्य सरकार ने तत्काल प्रभाव से स्वीकार भी कर लिया है। ये खबर कल शाम तक आई थी, आप ट्वीट भी देख पा रहे होंगे, यहाँ पे डेट लिखा हुआ है। अब इस ट्वीट के बाद यानी कि इस खबर के बाद जो है वो बहुत सारे छात्रों के मन में एक सवाल आ रहा था कि अब जो आगामी भर्ती प्रक्रियाएं हैं उनके ऊपर क्या असर पड़ेगा, वो कितनी देरी हो सकती है, क्योंकि बहुत सारी भर्ती ऐसी है जिनके ऊपर अभी बहुत बड़ा काम होना बाकी है। तो इसी के लिए हमारे पास भी बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, पर्सनली मैसेजेस भी आ रहे थे कि सर इसके बारे में कुछ हमें बताइए, क्योंकि बहुत सारे छात्रों के मन में ये असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि अब आगे क्या होगा। तो अब हम देखते हैं कि आखिर आगामी भर्तियों पर किस प्रकार से असर पड़ने वाला है। देखिए, हम यहाँ पर अलग-अलग तरीके से बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं पटवार भर्ती की जो डेट के रिगार्डिंग। जी हाँ, पटवार भर्ती की डेट के रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले देखिए, अगर आप बोर्ड के जो जितने भी नोटिफिकेशन जारी किए जाते हैं, जितने भी प्रेस नोट जारी किए जाते हैं, या फिर कोई भी बोर्ड की तरफ से आधिकारिक जो बयान जारी किया जाता है, उसमें सबसे लास्ट में आप देख पा रहे होंगे, कोई भी आप अभी भी जाकर वेबसाइट से डाउनलोड करके देख लीजिएगा, सबसे लास्ट में जो होता है वो अध्यक्ष की सिग्नेटरी होती है, यानी कि अध्यक्ष जो होता है बोर्ड का वो उसको ऑथराइज्ड करता है। यानी कि अगर आप अभी भी डाउनलोड करके देखेंगे तो आपको सबसे लास्ट में एक सिग्नेटरी हर एक पेज के ऊपर या फिर एक डॉक्यूमेंट के लास्ट में आपको एक ऑथराइज सिग्नेटरी के रूप में जो बोर्ड के अध्यक्ष है डॉक्टर बी एल जाटावत, उनके सिग्नेचर आपको जरूर मिलेंगे। यानी कि इससे एक बात तो साफ होती है कि बोर्ड का कोई भी काम हो वो अध्यक्ष के अनुमति के बिना नहीं हो सकता है। यानी कि जब तक अध्यक्ष जो है वो उसके ऊपर सिग्नेटरी नहीं कर देता है, उसका एक्नॉलेज नहीं कर देते हैं, तब तक बोर्ड की कोई भी प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ सकती है। सेकंड हम बात करते हैं सेक्रेटरी का पद भी अभी फिलहाल रिक्त पड़ा हुआ है। यानी कि बोर्ड के जो अहम पद है दो, एक तो अध्यक्ष और एक आपके सेक्रेटरी, इन दोनों का पद जो है वो रिक्त पड़ा हुआ है। इसका मतलब साफ है कि अध्यक्ष के बिना कोई काम नहीं हो सकता है। यानी कि आगामी जितनी भी प्रक्रियाएं चल रही होगी बोर्ड में उसको अभी तक फिलहाल के लिए तो रोक दिया गया होगा, यानी कि उसके ऊपर अभी कोई मंथन नहीं किया जाएगा, वो आगे काम नहीं हो सकता है। सो पटवार भर्ती की डेट की अगर हम बात करें तो वो भी अभी फिलहाल इसके ऊपर कोई भी नया एक्शन नहीं लिया जाएगा जब तक बोर्ड के नए अध्यक्ष नहीं आ जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, एक और भर्ती है हमारी जेई की भर्ती, जिसका अभी एग्जाम रद्द कर दी गई है और एग्जाम आने की नई डेट अभी घोषित करनी बाकी है। तो इसके ऊपर भी अभी तक कोई भी समस्या जो है वो बहुत बड़ी है और इसके ऊपर अभी तक कोई नई डेट जारी नहीं की है। अगर बोर्ड ने प्लानिंग बनाई होगी तो फिर भी अभी तक इसका ऑफिशियल बयान आपको नहीं मिलेगा। कुछ भी बोर्ड की तरफ से आधिकारिक बयान अब जारी नहीं किया जा सकता है जब तक कि बोर्ड का नया अध्यक्ष नहीं आ जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वनपाल और वनरक्षक भर्ती की, जिसका अभी तक सिलेबस ही जारी नहीं किया गया है। तो ये भी अभी जब तक बोर्ड के अध्यक्ष नहीं आते हैं तब तक कोई भी काम नहीं होने वाला है। यानी कि कुल मिला के जो भी बोर्ड की तरफ से पेंडिंग काम है वो फिलहाल के लिए पेंडिंग ही रखे जाएंगे, क्योंकि ऑथराइज्ड सिग्नेटरी अभी तक नहीं मिलेगी। बोर्ड का जब तक नया अध्यक्ष नहीं आता है तब तक सारी आगामी जो भी भर्ती प्रक्रियाएं हैं, जो भी बोर्ड के आगामी काम है, उन सभी के ऊपर रोक लग चुकी है, वो अभी फिलहाल पे होल्ड पे चले जा चुके हैं। इसके रिगार्डिंग जो है आप देख पा रहे होंगे उपेन यादव जी ने एक ट्वीट भी किया है कि माननीय अशोक गहलोत को टैग करते हुए कि निवेदन है कि जल्द से जल्द अधीनस्थ बोर्ड के जो चेयरमैन और सदस्यों की नियुक्ति की जाए, जिससे कि अटकी भर्तियों की परीक्षा व परिणाम जारी होने में देरी ना हो। बोर्ड की भर्तियों में जो भी गड़बड़ियां हुई है और वह फर्जी डिग्रियों की जांच हेतु एसओजी की जांच कराए, साथ ही पटवार और जेएन की परीक्षा तिथि जारी की जाए। यानी कि इसके रिगार्डिंग जो है उपेन यादव जी ने भी अपनी आवाज़ उठाई है। ट्वीट करके उन्होंने सरकार अशोक गहलोत जी से ये निवेदन किया है कि आप जल्द से जल्द जो है वो बोर्ड के और नए अध्यक्ष और उनके जो सदस्य है यानी कि सेक्रेटरी साहब है उनकी जल्द से जल्द नई नियुक्ति की जाए, ताकि बोर्ड के जो भी आगामी कार्य है और जिन जिन परीक्षाओं की अभी तक परीक्षा परीक्षा तिथि डेट्स जारी नहीं हुई है उनको डेट जारी की जाए। साथ ही जो वनपाल वनरक्षक भर्ती है इनका भी सिलेबस जल्द से जल्द आए और जो भी काम पेंडिंग है उन सारे पेंडिंग काम जल्द से जल्द किए जाए। तो इसके रिगार्डिंग जो है वो जल्द से जल्द एक नया अध्यक्ष आना बहुत ही ज़रूरी है। तो जब तक कोई भी चेयरमैन नहीं आता है, अध्यक्ष नहीं आता है, तब तक ये काम जो है वो फिलहाल रुके पड़े हैं और हमें आशा है कि जल्द से जल्द सरकार इसके रिगार्डिंग कोई भी एक्शन लिया जाएगा और आने वाले कुछ ही दिनों में नया अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी। तो ये थी एक अपडेट और एक पूरी Information कि किस तरीके से आपके भर्ती पर जो है वो असर पड़ने वाला है, जो बोर्ड के अध्यक्ष ने इस्तीफा दे दिया है। तो I hope कि आपको ये सब कुछ समझ में आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा ताकि सभी के मन में जो एक असमंजस की स्थिति है अभी उसको दूर किया जा सके और आप अपनी पढ़ाई पे फोकस कर सके। क्योंकि देखिए जल्द ही बोर्ड के अध्यक्ष आ जाएंगे और आपकी डेट्स जो है वो जारी कर दी जाएंगी, तो आप अपनी पढ़ाई में फोकस रहे, आप अपनी पढ़ाई निरंतर जारी रखें। तो इसी तरीके के लेटेस्ट अपडेट्स और जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। Thank you for watching.